आपका स्वागत है मैं हूँ शीला चौबी आज के वीडियो का विशय है मात्राएं आज हम लोग आ की मात्रा मात्रा से बने शब्द और मात्रा से बने वाक्य के बारे में पढ़ेंगे बच्चो मैं कुछ पिष्ली कख्षाओं की बातों की चर्चा करती हूँ आपको याद है स्वारो को हमने सीख लिया व्यंजन हमने पढ़े लिया अब आई मात्राओं की बारी बच्चो तुम कर लो तैयारी तो इस प्रकार आज हम लोग आ की मात्रा सीखेंगे आ ये आ स्वर है आ की मात्रा सिर्फ एक स्टेंडिंग लाइन से जोड़ी जाती है और ये मात्रा किसी भी व्यंजन में जुड़ जाती है तो उस व्यंजन का उच्चारण आ किया जाता है जैसे क प्लस आ का द प्लस आ द त प्लस आ ता म प्लस आ मा प प्लस आ पा ज प्लस आ जा आईए अब हम लोग आ की मात्रा से बने कुछ शब्द को पढ़ेंगे आ प्लस ग्र आग बस आ प्लस ल बाल क प्लस आ प्लस र काल हः प्लस आ प्लस थ हात क, प्लस आ, प्लस म, काम प, प्लस आ, प्लस न, पान अ, प्लस न, प्लस आ, प्लस र, अनार ब, प्लस आ, प्लस द, प्लस ल, बादल आईए बच्चो कुछ नए शब्द को पढ़ें राग राग दाग दाग जाग जाग साग साग नाग नाग दाल काल काल डाल डाल जाल जाल थाल थाल मार मार पार पार आर आर पार चार चार राम राम डाम बाम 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 कान, कान, दान, दान, मान, मान, आन, आन, धान, धान, अब हम लोग आ की मात्रा वाले कुछ वाक्य को पढ़ेंगे. माता का आदर कर, बात मान, अपना पाठ याद कर, आकर खाना खा, मानाव पाठ शाला जा, नाटक मत कर, कमल बजार जाकर, लाण टमाटर ला. तो बच्चों, आपने आ की मात्रा, मात्रा से बने शब्द और वाक्य को सीख लिया, आप दिन भर में 10 या 20 शब्द ऐसे लिखें और पढ़ें, जिन में आ की मात्रा हो. ये हमारी पहली मात्रा है, इसके बाद आपको अगली वीडियो में अगली मात्रा सिखाई जाएगी. धन्यवाद.